दोस्तों, इस वीडियो के अंदर पुराने ट्यूबलाइट का यूज करके मैं R G B ट्यूबलाइट बनाना सिखाऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए स्टार्ट करते हैं। ट्यूबलाइट को बनाना बहुत ही सिंपल है। पुराने ट्यूबलाइट का यूज़ करके आप बना सकते हो एक L E D R G B tubelight. तो ये R G B ट्यूबलाइट जो है वो रिमोट कंट्रोल होने वाला है। तो इसमें बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने वर्क किया है। एंड ये जो इसमें जो भी स्ट्रिप लाइट है उसको मैंने निकाल लिया, इसमें से जो भी सर्किट है उसको मैंने निकाल करके इसका बॉडी का यूज़ करने वाला हूँ। तो ये जो देख सकते हो आप लोग, ये remote R G B strip light है। इसी स्ट्रिप लाइट का मैं यूज करने वाला हूँ, एल ई डी का यूज करने वाला हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो इसी इसी आर जी बी स्ट्रिप का यूज करके मैं बनाने वाला हूँ आर जी बी ट्यूबलाइट। तो ये जो एल ई डी देख रहे हो इसके नापी का मैंने इसमें काट लिया है। तो यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके से आपको इसमें से निकाल लेनी है एल ई डी को और आपको इसमें लगा देनी है। तो ये जो है अस्सी से नब्बे रुपये में अपने लोकल मार्केट में आपको मिल जाएगा ये स्ट्रिप लाइट। बहुत ही अच्छा तरीके से पीछे की तरफ ये इसमें गोंद भी रहता है जिससे आप अच्छे तरीके से इसको चिपका सकते हो। तो जो ये ट्यूबलाइट का बॉडी है उसके नाप का मैंने इसको काट लूँगा। तो ये यहाँ तक ही इसका काट होगा। तो यहाँ पर मैं इसको फिट करने वाला हूँ इस तरीके से। तो इसके अंदर घुसा करके एंड इसको फेविक्विक या किसी भी ग्लू गन से इसको चिपका करके अच्छे से मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से मैं इसको चिपकाया है। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है एंड बहुत ही नई टॉपिक है जो कि मैं आप सभी के लिए नया नया टॉपिक लाता रहता हूँ। तो दिवाली के लिए डेकोरेशन लाइट बहुत ही अच्छे तरीके का होने वाला है ये। तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मैंने कनेक्शन के लिए भी निकाल लिया है। तो यहाँ पे देख सकते हो चार वो कनेक्शन का पॉइंट निकला है यहाँ पे। तो जो इसका कंट्रोलर होता है उसको यहाँ पे कनेक्ट करने वाला हूँ। तो ये देख सकते हो यहाँ पे मैंने ग्लूगन से चिपकाया है, बहुत ही अच्छे तरीके से ये चिपक गया है। तो इस तरीके से आपको चिपका देनी है और उसके बाद आपको मैं कनेक्शन करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको कनेक्शन करना है। यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके से आपको कनेक्शन करना है, जो कि इस सर्किट का जो ये ब्लैक वाली पॉइंट है वो पॉजिटिव है और बी यानी ग्रीन हो गया। तो इसमें उल्टा कनेक्शन था, इस वजह से मैंने उल्टा कनेक्शन किया है। तो आप चेक कर लेना उल्टा पुल्टा करके, इससे जलेगा नहीं आपका सर्किट, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने इसका कनेक्शन किया है एंड कनेक्शन करने के बाद आपको मैं चेक करके दिखा देता हूँ। देख सकते हो किस तरीके से ये वर्क कर रहा है एंड बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। रिमोट कंट्रोल होने वाला है ये। आप चाहो तो रेड रख सकते हो, ग्रीन रख सकते हो, ब्लू रख सकते हो या पर मल्टी कलर रख सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने जैसे ही रिमोट में रेड टिपाया तो रेड आ गया है, ब्लू टिपाया तो ब्लू आ गया है एंड बहुत तरीके बहुत अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। तो वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना।